नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Ultimate Classes में। और आज मैं आपको, जैसे कि आपने थंबनेल देखा होगा कि हम एक बड़ी अपडेट के बारे में बात करना, आज की क्लास का हमारा ये मोटिव रहेगा। तो मैं आपको बता देता हूँ कि <clears throat> जैसे ही मैंने लास्ट जो नोटिफिकेशन आउट हुआ है इंस्ट्रक्टर वैकेंसी के बारे में, उसमें न जाने कितने कमेंट्स जो हैं इस तरीके से, बिल्कुल आपका पूछना भी जायज़ है क्योंकि <clears throat> कहीं ना कहीं डाउट हमारे दिमाग में चलते रहते हैं। तो आज हम इसी डाउट्स के ऊपर भी बात करेंगे। और दूसरा मैं आपको ये बता देता हूँ कि बहुत जल्द आज या सोमवार तक एक नया नोटिफिकेशन आने वाला है, जिस नोटिफिकेशन के अंतर्गत सभी ट्रेड की, पर्टिकुलर ट्रेड की वैकेंसी आने वाली है। RAJASTHAN ITI instructor vacancy 2024 की जो मैं बात कर रहा हूँ, <clears throat> अभी जो चार पोस्ट के लिए नोटिफिकेशन आउट हुआ था वो मैंने आपको उसके बारे में पूरा डिटेल बताया। उसके बारे में और डिटेल से भी हम बात करेंगे कि कौन-कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आ रही है सभी साथियों को कि क्या सीआईटीएस नहीं है वे लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो आप देख, देख रहे थे कि उसके अंदर लिखा हुआ है कि जो अनिवार्य अर्हता है, तीन नंबर जो पॉइंट दिया गया है उसमें यही दिया गया है कि आपके पास सीआईटीएस कंपलसरी है। <clears throat> तो अब जिन लोगों के पास सीआईटीएस नहीं है वे लोग क्या करें? जिन लोगों के पास सीआईटीएस नहीं है साथियों, वे अभी भी आपके पास मौका है, ऐसी बात नहीं है। आप प्रयास कीजिए, हो सकता है हमारा प्रयास फाइनल स्टेज तक भी पहुंच जाए, कामयाब हो जाए। कहने का मतलब मेरा यही रहेगा कि आप क्या कीजिए कि अभी एडमिशन हो गया, अभी जैसे मार्च है, <clears throat> मार्च लास्ट तक या अप्रैल में निमी एडमिशन, निमी ऑनलाइन एडमिशन जो वेबसाइट है N I M I NIMI C I T S admission 2024 का जो है, जल्दी उस पर एक नोटिफिकेशन आ जाएगा, एक लिंक आपको दिखाई देने लग जाएगा। तो आप उस साइट को बार-बार चेक करते रहें। एक तो दूसरा ये था <clears throat> कि पर्टिकुलर ट्रेड में वैकेंसी जो है, जैसे मान लीजिए इलेक्ट्रीशियन ट्रेड है, फीटर ट्रेड है और कारपेंटर ट्रेड है, इन सभी पोस्टों पर कम से कम 2000 पोस्टें, मतलब 1800 से 2000 का आ, मुझे सूचना मिली है कि ऐसा एक नोटिफिकेशन और आउट होने वाला है बहुत जल्द। और देखना ये होगा कि अगर ये 3 4 5 दिनों में अगर ये नोटिफिकेशन आउट होता है तो ठीक है, वरना ये नोटिफिकेशन जैसे ही ये इलेक्शन है, अभी आप देख रहे हैं जो लोकसभा के जो इलेक्शन होंगे उसके अकॉर्डिंग अगर ये आचार संहिता का अगर मैटर बीच में फंस जाता है तो मैं नहीं कह सकता हूँ, <clears throat> थोड़ा सा लेट हो सकता है। लेकिन जो अदर ट्रेड वाले हैं वो भी निराश न हो और आप अपना जो तैयारी का जो पैटर्न है, अब जैसे कुछ लोग दूसरी ट्रेड वाले वो सोच रहे हैं मैं डब्ल्यूसीएस की तैयारी कर लेता हूँ, क्यों ना मैं एम्प्लॉयबिलिटी स्किल की तरफ चलता हूँ, क्यों ना मैं पोस्ट कोड एक कंप्यूटर वाले पर, जैसे किसी ने बीसीए वगैरह कर रखा है, तो आपके ट्रेड के पर्टिकुलर भी वैकेंसी आने ही वाली है। ये सूचना मैं आज आपको इसलिए दे रहा हूँ, मैं ये वीडियो नोटिफिकेशन आउट होने के बाद में बनाने वाला था, क्योंकि मुझे कल पूरा इंतजार था कि अधीनस्थ बोर्ड की तरफ से कोई ना कोई नोटिफिकेशन जो है आउट होगा, एडवर्टाइजमेंट आने वाली है, लेकिन कल शाम तक ऐसा हुआ नहीं।
आज मुझे ये वीडियो इसलिए डालना पड़ रहा है क्योंकि मैंने अधिकतर कमेंट ऐसे देखे और बहुत से फ़ोन कॉल मेरे पास आ रहे हैं, जो मेल जो आ रही है, उनमें हर बच्चे की यही प्रॉब्लम है कि वो जो इलेक्ट्रीशियन ट्रेड या फीटर अदर ट्रेड वाले हैं, उनका यही क्वेश्चन आ रहा है कि सर मैं दूसरी ट्रेड से सी हूँ, मेरा एक्सपीरियंस वही है, तो क्या मैं डब्ल्यू की पोस्ट के लिए इस तरफ प्रयास करूँ? तो देखो, अगर आप डब्ल्यू की पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं, मैं नहीं मना करूंगा, आप सभी पोस्ट के लिए अप्लाई कीजिए, <clears throat> लेकिन उसके लिए एक चीज़ आपको मैं बताना चाहूँगा कि उसमें क्या होने वाला है कि आप अपना पर्टिकुलर ट्रेड में जितना सौ परसेंट दे सकते हैं, आप जितनी तैयारी आपकी अच्छी है, जितना एग्जाम आपको आप उसको अच्छा कर सकते हैं पर्टिकुलर ट्रेड में, जो ट्रेड आपका है, वैसा आप रिजल्ट जो है डब्ल्यू या दूसरे में नहीं दे सकते, क्योंकि आपको पूरा सिलेबस जो है वो नए सिरे से पढ़ना होगा, उसको बार बार रिवाइज करना होगा। तो मैंने यही कहा कि आज का ये एक वीडियो मैं इसलिए डाल रहा हूं ताकि आप पाँच से सात दिनों में हर बच्चे के दिमाग में सैकड़ों क्वेश्चन चल रहे हैं कि सर मैं डब्ल्यू सी एस की तैयारी शुरू कर देता हूं, अब RAJASTHAN जीके को पढ़ना। हाँ, RAJASTHAN जीके आप शुरू कीजिए। अभी दस दिन तक आप क्या कीजिए, दस दिन तक अभी अभी आप कोई सब्जेक्ट मत उठाइए। एक बार एक बार आप क्या कीजिए, RAJASTHAN जीके को अच्छे से पढ़िए, यूट्यूब पर सैकड़ों क्लासें पढ़ी है, बहुत अच्छे अच्छे टीचर हैं जिन्होंने पढ़ा रखा है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ा रखा है। आप चाहें किसी का कोर्स परचेज करना तो मैं आपको किसी का सजेशन नहीं करूंगा, आपको जो टीचर अच्छा लगे आप उसका कोर्स परचेज कीजिए। आप एक बार क्या कीजिए, अच्छी बुक लेकर के और एक बार जीके पढ़िए। अगर इन दस दिन में, पहली बात तो हो सकता है कि सोमवार तक मंगलवार तक ये संभव है कि एडवर्टाइजमेंट आने ही वाला है, ठीक है। अठारह सौ से दो हज़ार पोस्टों की सूचना जो है मेरे पास कहीं से मिली है, तो आप भी खुश रहिए क्योंकि बिल्कुल अगर ये संभव हुआ तो कहीं ना कहीं जिन संघर्ष समिति के छात्रों ने, सदस्यों ने इतना बढ़ चढ़ करके भाग लिया था और आज ये जो हमारा संघर्ष है, ठीक है, मैंने भी अपना स्तर पर जो योगदान मेरा हुआ मैंने किया, जब भी मेरे साथियों ने किया, ठीक है, प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से जब मैं भी आपकी ही लाइन में था, ठीक है। और अब हम बात करते हैं <clears throat> कि जो एम्प्लॉयबिलिटी स्किल यानी कि रोजगार योग्यता वाले जो हैं, तो उसमें मैंने आपको बताया था कि टेक्निकल एजुकेशन क्या-क्या होनी चाहिए आपके पास, ठीक है। लेकिन उसके बाद भी कुछ लोगों के दिमाग में यार है सर मेरे पास टीओटी का कोर्स नहीं है, तो डीजीटी के अंडर कुछ लोगों के पास ऐसा कोर्स है कि वो एम्प्लॉयबिलिटी स्किल का नहीं है, तो उसके अंदर स्पष्ट लाइन लिखी हुई है साथियों कि आपके पास रोजगार कौशल के अंडर यानी डीजीटी के अंडर कोई भी संस्थान हो उसके अंदर रोजगार कौशल का लघु अवधि का मतलब शॉर्ट टर्म कोर्स का जो कोर्स होना ही चाहिए। वो अगर आपके पास नहीं है तो अप्रैल में या मई जून में और वो खुलेंगे, अभी उसका लिंक ओपन होगा, C S T R I Kolkata जो है उसको करवाता है कोर्स को, तो आप उसको कर सकते हैं, ठीक है। और बहुत से डाउट थे कमेंट का जो मैंने देखा पूरा, उसमें बिल्कुल आपके जायज़ हैं। और भी किसी प्रकार की अगर आपको कोई समस्या है मैं पूरा आपको हेल्प करूंगा, सपोर्ट करूंगा। लेकिन मेरा आज का इस वीडियो का यही मेन मकसद था कि अभी अपने दिमाग को आप इधर उधर नहीं भटकाएं, आपकी परफेक्ट ट्रेड में भी वैकेंसी आने वाली है। जिन लोगों के पास सी I T S नहीं है, मेरा उनसे यही सजेशन रहेगा कि आप इस बार एडमिशन ले लीजिए। देखिए वैकेंसी आएगी, एडवर्टाइजमेंट जारी होगा, एग्जाम कैलेंडर जारी होगा, उस दौरान बीच में चुनाव भी होंगे, इलेक्शन वगैरह ये भी होगा। तो कहीं ना कहीं मुझे ये लगता है कि हालांकि कोई भी योग्यता होती है वो जब हम फॉर्म फिल करते हैं तब हमारे पास होनी चाहिए, ठीक है, तो हमारे पास होनी चाहिए। तो उस टाइम अगर आपके पास CITS नहीं है कोई बात नहीं, आप एक बार फॉर्म अप्लाई कर दीजिएगा। हो सकता है कि छात्रों की संख्या ज़्यादा हो और आप डिपार्टमेंट से रिक्वेस्ट करें, ठीक है, अधीनस्थ बोर्ड से, तो अगर वो आपको परमिशन देंगे कि जिन्होंने CITS कर लिया है, एडमिट कार्ड जानी, जारी होने से पहले पहले भी अगर आप CITS complete कर लेते हैं तो एक रिक्वेस्ट डाल करके, क्योंकि ऐसा पीछे लोगों ने किया है, दूसरी वैकेंसी में भी मैंने देखा है कि कुछ बच्चों के पास जैसे कोई भी एक पर्टिकुलर सर्टिफिकेट नहीं है तो और वो फार्म, फॉर्म निकल गया, या कुछ बच्चे भी CITS कर रहे हैं, उन लोगों के भी लिए यही प्रॉब्लम है। तो जो कर रहे हैं अपीयरिंग का ऑप्शन फॉर्म में खुलेगा नहीं खुलेगा आपको देखना होगा। वो तो एक डमी फॉर्म भी हम फिल करके देखेंगे, उसमें देखेंगे कि क्या-क्या चीज़ें उसमें मांगी जा रही है। क्या एक बच्चा एक से अलग ट्रेड, ज़्यादा ट्रेडों पर कर सकता है क्या? एक टॉपिक ये भी बना हुआ है कि वन टाइम रजिस्ट्रेशन वाला उसके अंदर दिया हुआ है। तो वन टाइम रजिस्ट्रेशन के अंदर ये होता है साथियों कि अगर एक बार किसी बच्चे ने रजिस्ट्रेशन कर लिया हो तो वो सेम जितनी भी उसकी जो होती है डिटेल वो सारी उसमें अपलोड हो जाती है। तो उसके बाद क्या वो सेम बच्चा दूसरी पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकता है या नहीं कर सकता है? तो एक डमी फॉर्म फिल कर करके आप लोग भी ट्राई कीजिएगा किसी भी ऐसे व्यक्ति का, जैसे मान लीजिए तो उसमें एक सौ, दो सौ, पाँच सौ रुपये जो लगने होते हैं वो तो लगेंगे ही लगेंगे, लेकिन आपको उसका एक एक्सपीरियंस मिल जाएगा। तीसरा ये था हमारा <clears throat> कि CITS का अगर आप एडमिशन लेंगे किसी भी एन एस टी I में, तो आपका CITS अगर एडमिट कार्ड जारी होने से पहले पहले कंप्लीट हो जाता है तो छः से आठ महीने वैकेंसी में लगभग साल भी लग जाता है कई बार, और कई बार ऐसा भी हो जाता है कि किसी कारणवश थोड़ा एग्जाम आगे हो सकता है। तो अगर ईश्वर ने चाहा और आपको इसी वैकेंसी में गवर्नमेंट जॉब मिलना है, आप इसी वैकेंसी में अगर आपके भाग्य में लिखा हुआ है, आपके कर्मों पे डिपेंड करेगा, आपकी मेहनत पे डिपेंड करेगा कि अगर आपका सिलेक्शन संभव है तो बस आप प्रयास कीजिए। अभी जैसे किसी के पास नहीं है, अब नहीं है उसका कोई इलाज नहीं है, लेकिन कर तो सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी बातें मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से, बाकी दूसरा मेरा मोटिव यही था कि जल्द ही सभी ट्रेड के अंदर वैकेंसी का एक 1800 से 2000 पोस्ट का नोटिफिकेशन जारी होने की पूरी संभावना है। निन्यानवे परसेंट संभावना है कि बिल्कुल वैकेंसी जल्द ही दूसरी ट्रेडों की भी आएगी। ये जो जितनी भी ट्रेडें थी इनकी चार की एक अलग ड्राफ्टिंग की गई और दूसरी जो ट्रेडें हैं उनकी एक अलग ड्राफ्टिंग है। हो सकता है उसमें ये हो कि जो टेक्निकल वाली जो वैकेंसियां हैं उसमें डिप्लोमा के लिए अलग से पोस्टें होंगी या बीटेक के लिए अलग से होंगी और आईटीआई वालों की अलग से होगी, ठीक है। हो सकता है वर्कशॉप अटेंडेंट की पोस्टें हो, तो कुछ ना कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा। तो बहुत जल्द एक नोटिफिकेशन और आने वाला है, उसका इंतजार कीजिए। तब तक आप RAJASTHAN जीके को पढ़ते रहिए, क्योंकि RAJASTHAN जीके सभी पोस्ट के अंदर होगा ही होगा, ठीक है। Have a nice day from my side.
और जो भी पॉइंट है अभी दिमाग में आप कुछ मत लेकर के आइए, मैं एक एक पॉइंट पर वीडियो बनाऊंगा, एक एक पॉइंट क्लियर करूंगा कि अनुभव कैसा हो, क्या हो, सिलेबस में क्या क्या पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है, कैसी बुक को पढ़ना है, कोई कोर्स परचेज करना है कि नहीं करना है आपको, ठीक है। इन सभी टॉपिक्स पर बहुत जल्द मिलेंगे। आज छुट्टी का दिन था, लेकिन मैं जैसे ही उठा सुबह तो <clears throat> साथी का एक कॉल आया और उन्होंने मुझे अवगत कराया कि सर इस प्रकार से एक एडवर्टाइजमेंट और भी जारी होने वाला है। तो जो बच्चों के दिमाग में जो कमेंट वो भी उन्होंने लगातार देखे और उन्होंने देखा कि बच्चे के दिमाग में क्या चल रहा है। तो हमारा पूरा का पूरा स्टाफ या हम जितने भी मेरी टीम मेंबर हैं वो सारे के सारे आपके साथ प्रयासरत रहेंगे कि आपका सिलेक्शन जल्द हो और जल्द से जल्द आप भी इसी डिपार्टमेंट का हिस्सा बने। Have a nice day from my side. आज के लिए इतना ही है साथियों, एक नए वीडियो के साथ मिलूंगा और उस वीडियो में मैं यही चाहूँगा कि मेरा वही वीडियो हो जिसके अंदर ये हो कि अभी पर्टिकुलर ट्रेड की वैकेंसी आ गई है। देखना ये होगा कि किस ट्रेड में कितनी वैकेंसी होगी और उसके लिए क्या-क्या मापदंड होंगे।